जो विधी कर्म में लिखा विधाता मिटाने वाला कोई नहीं वक्त पड़े पर गज भर कपड़ा देने वाला कोई नहीं जो विधी कर्म में लिखा विधाता मिटाने वाला कोई नहीं वक्त पड़े पर गज भर कपड़ा देने वाला कोई नहीं वक्त पड़े पर गज़ भर कपड़ा देने वाला कोई नहीं वत पड़ा राजा हरिश चंद्र बेकाश जाकर विके भाई रोह ताश को डसा सर्पने रोती थी उसकी माई उसी समरोहित को देखो बच्चाने वाला को देखो कोई नहीं वक्त पड़े पर गज़ भर कपड़ा देने वाला कोई नहीं जो विधी कर्म में लिखा विधा तक दाने वाला कोई नहीं मत पड़े पर गज़ भर कपड़ा देने वाला कोई नहीं वक्त पड़ा देखो राम चंद्र बेवन को गए दोनों भाई राम गए और लखन गए थे साथ गई सीता माई वन में हरन हुआ सीता का बचाने वाला कोई नहीं वक्त पड़े पर गज़ भर कपड़ा देने वाला कोई नहीं जो विधी कर्म में लिखा विधा तक दाने वाला कोई नहीं वक्त पड़े पर गज़ भर कपड़ा देने वाला कोई नहीं वक्त पड़े पर गज भर कपड़ा देने वाला तोई नहीं वक्त पड़ा बुढे माता पिता पे मन में श्रावन मरने हुआ सुनके पूत का मरना फिर उन दोनों का भी मरन हुआ सुनके पूत का मरना फिर उन दोनों का भी मरन हुआ उसी श्राप से दश रत मर गए जलाने वाला कोई नहीं वक्त पड़े पर गज भर कपड़ा देने वाला कोई नहीं जो विधि कर्म में लिखा दिखा तह दाने वाला कोई नहीं वक्त पड़े पर गज भर कपड़ा देने वाला कोई नहीं